देखिए 5.21 कह क्या रहा है, ध्यान से समझिएगा, हमें नहीं आता numerical ये, मतलब पढ़िए तो पहले ये मान चलिए कि नहीं आता, हम केवल क्या गिवन है नोट कर रहे हैं, आगे अगल बगल वालों से हम हेल्प लेंगे। मतलब लिखा है कि स्टोन ऑफ 0.25 के जी, क्या लिखा है, मास। हम फुल स्टॉप तो क्वेश्चन में जाते ही नहीं है। क्यों नहीं जाते हैं, ज़रा लॉजिक समझिएगा। जब आप numerical पढ़ते हो ना, इधर देखिए, तो numerical ऐसे देखता है आपको, हाँ बेटा फंसे हो आप, ठीक है। अगर आप पढ़ रहे हो, टेंशन में आ रहे हो, तो numerical क्या करता है, वो आपके ऊपर हावी होने की कोशिश करता है। अगर आपने लिख दिया एम बराबर एम, क्वेश्चन को क्या लगा, अरे हमको कुछ समझता ही नहीं है। जैसे शेर है, अब शेर वैसे भले हो, अब एकदम से आप उसके सामने आ जाओ, दहाड़ दो तुम, नहीं मतलब दहाड़ नहीं पाओगे तो भाग जाएगा। देखिए, to a tie tied in at the end of a string and whirled round the circular path, circular path में ऐसे घूम घूम घुमाना शुरू किया, रेडियस 1.5 मीटर, सर्कुलर पाथ में हमने घुमाना शुरू किया उसको। वेल्ड माने होता है ऐसे घुमाना, जो भी उसकी इंग्लिश होती है, तुम लोग तो इंग्लिश मीडियम वाले हो। With the speed of 40 revolution per minute, ये कौन सी स्पीड है? रेवोल्यूशन पर मिनट क्या होती है, स्पीड तो होती नहीं, तो रेवोल्यूशन पर मिनट मिनट एक्चुअली फ्रीक्वेंसी होती है। फ्रीक्वेंसी होती है, किससे इंडिकेट करते हैं आप? <coughs> जो आदत आपकी उसी से हम इंडिकेट करते हैं। फ्रीक्वेंसी को किससे इंडिकेट करते हैं, एफ से कि एन से? तो देखो स्पीड यहाँ दी है, लेकिन स्पीड का मतलब स्पीड की यूनिट क्या दी है, रेवोल्यूशन पर मिनट। तो एक्चुअली में ये एफ दिया है, फ्रीक्वेंसी एन लिखे दे रहे हैं। वैसे तो न्यू होती है फ्रीक्वेंसी, लेकिन न्यू ज़्यादातर लाइट के केस में प्रयोग करते हैं, न्यू न्यू न्यू, ठीक है। लेकिन हम ये न्यू नहीं यूज़ कर रहे हैं, हम एन यूज़ कर रहे हैं। ये दी है आपकी forty revolution per minute, forty revolution per minute, लेकिन हमको पर सेकंड चाहिए, तो पर सेकंड के लिए क्या करें हम, डिवाइड करेंगे मल्टीप्लाई करें? हाँ, चूँकि नीचे मिनट है तो नीचे मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा forty upon sixty revolution per second. तो एक्चुअली स्पीड इससे कौन से निकलेगी, इससे एंगुलर वेलोसिटी निकलेगी। हमको लगता है क्या सर्कुलर पाथ अभी नहीं पढ़ा है क्या आपने? अच्छा, ये गड़बड़ है ना। एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा बराबर क्या होता है, टू एन पाई, मालूम है ना? तो ये टू एन बोले तो आ, कितना आएगा, बीस, दो by two by three into pi के टर्म में हम बाद में रखेंगे पाई। तो यूनिट इसकी क्या आएगी, radian per second, radian per second. अच्छा, फिर क्या कर रहे हैं, what is the tension in the string. तो टेंशन स्ट्रिंग का निकालना है, tension in the string, tension, in the string. क्यों होगा टेंशन भाई? देखो आप एक प्रैक्टिकली समझिएगा, जब आप एक वो लीजिएगा, एक, एक धागे में एक पार्टिकल बांध के घुमाइए खूब कस के, तो धागा टाइट हो जाता है ना। क्यों? क्योंकि धा-, जो पार्टिकल दूर की तरफ भागने की कोशिश करता है और आप उसको अंदर की ओर घसीटने की कोशिश करते हैं। तो अगर वो दूर भागना चाहता है ना तो आप छोड़ दो उसको, चला जाएगा। आप घसीट रहे हो इसीलिए वो टेंशन कर रहा है ना भाई। पार्टिकल किधर चाहता जाना, तो बाहर, तो बाहर जाने, बाहर अगर जाने दोगे तो टेंशन लगेगा उस पर, कहेगा टेंशन उसको। आप चाहते हो हम बाहर जाएं, पापा ने कहा जाओ, कोई टेंशन, ओके ना जाओ तो टेंशन। तो टेंशन किस वजह से हो रही है? आप उसको घसीट रहे हो अंदर की तरफ, तो घसीटते वक्त कौन सा फोर्स काम कर रहा है? Centripetal force. तो एक्चुअली टेंशन जो स्ट्रिंग का है ना वो किसकी वजह से है? सेंट्रीपिटल फोर्स की वजह से है। समझ में आई बात नहीं आई है? तो टी बराबर सेंट्रीपिटल फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है? M V square upon R या एम आर ओमेगा स्क्वायर होता है। तो एम बोले तो 0.25, आर बोले तो 1.5, ओमेगा बोले तो ये फोर अपान थ्री पाई <coughs> पाई का होल स्क्वायर। तो इसका कैलकुलेशन किया जाए, 0.25 इंटू 1.5 इंटू सोलह बटे नौ इंटू थ्री पॉइंट वन फोर का होल स्क्वायर। अब मल्टीप्लाई डिवाइड तो कर लोगे ना मेरे हिसाब से, तो इसकी जो वैल्यू लिखी है वो 6.6 न्यूटन लिखी है। ये अप्रॉक्सीमेट भी हो सकती है, हमको नहीं मालूम, ये टेंशन होगा। अब आप कहेंगे पाई के टर्म में आंसर छोड़ दें, नहीं छोड़ेंगे। पाई के टर्म में आंसर केवल एंगुलर चीज़ का छोड़ सकते हो, angular velocity, angular acceleration, angular, और कोई चीज़ का आंसर पाई के टर्म में, हाँ 3.14 22 अपॉन सेवन से आंसर लगाएगा। हो सकता है आपका आंसर मैच भी इससे ना करे एग्जैक्ट, क्यों? हमने तो बुक से लिख दिया उठा करके, हम तो निकालते हैं कैलकुलेटर से, और कैलकुलेटर में जब हम पाई रखेंगे तो, या कंप्यूटर से निकालेंगे तो, तो पाई की बहुत बड़ी वैल्यू देगा ना, तो वो राउंड अप करेगा उसको, और आप 3.14 रख रहे हो तो आंसर थोड़ा बहुत मिसमैच कर सकता है, लेकिन थोड़ा बहुत मिसमैच करेगा डेसिमल के बाद। अब ये नहीं कि आपका 16 आ रहा बोले सर ने कहा थोड़ा बहुत मिसमैच कर सकता है, उतना थोड़ा ही करेगा तो, तो मिसमैच हो गया, तो हम <laughs> मोटा थोड़ा मिसमैच होगा। अच्छा ये बताइए, अगर इस स्ट्रिंग को आप और तेज़ घुमाओ और तेज़ घुमाओ तो टेंशन बढ़ेगा घटेगा? बढ़ेगा ना। आप टेंशन ऐसे प्रैक्टिकली समझिएगा, आपका ऐसे हाथ पकड़ के कैसे ऐसे ऐसे घुमा दे, इससे राक्षसों को घुमाया जाता है ऐसे, और खुद तेज़ घुमाए तो हाथ क्या लगेगा कि ऐंठ जाएगा। तो यानी कि वेलोसिटी बढ़ाते जाओ तो टेंशन बढ़ता जाएगा, और एक ऐसी स्टेज आएगी कि उसके बाद अगर बढ़ाई तो डोरी टूट जाएगी, टेंशन ज़्यादा हो जाएगा। क्वेश्चन आपसे कह रहे हैं अगला पार्ट इसमें कि what is the maximum speed with which the stone can be whirled around it, यानी कि मैक्सिमम स्पीड क्या होगी, यानी वी मैक्स क्या होगी जिससे हम इसको घुमाएं। आगे बोला है कि that can withstand the maximum tension of 200 newton, मतलब 200 न्यूटन तक का टेंशन वो झेल पाए। अगर वेलोसिटी बढ़ाई तो टेंशन बढ़ा, टेंशन बढ़ा तो डोरी टूटी, इतना टेंशन वो डोरी झेल सकती है। तो यानी कि टेंशन का फॉर्मूला क्या लगेगा, वही M V square upon R. अब आप कहेंगे अभी तो आपने एम आर ओमेगा स्क्वायर लिखा था, वही फॉर्मूला ये लिखा हुआ है। वो M V square upon R ही होता है, वी की वैल्यू आर ओमेगा होती है। तो जब यहाँ रखेंगे तो R square omega square upon R, R R cut जाएगा, इसलिए एम आर ओमेगा स्क्वायर लिखा है। इन्होंने स्पीड कही इसलिए हम वी निकाल रहे हैं। अगर हमसे कहते हैं एंगुलर वेलोसिटी तो हम ओमेगा निकालते। तो हमको मैक्सिमम स्पीड ये निकालनी है और ये मैक्सिमम टेंशन इतना वो दे दिया, मतलब बियर कर सकता है, इससे अधिक नहीं। तो टेंशन कितना निकालो, वी मैक्सिमम। तो वी मैक्सिमम की वैल्यू क्या आएगी, R into T max upon M का अंडर रूट। इतनी इतना जो है टेंशन वो बियर कर सकता है, वेलोसिटी इसकी हो सकती है। तो अंडर रूट आर कितना है, zero one point five, tension कितना है टू हंड्रेड, मास कितना है zero point two five, point हटाया दो जीरो आ गए, ये पॉइंट हटाया एक जीरो आ गया, तो ये आ गया अंडर रूट के अंदर कितना आ गया, ऊपर पंद्रह आ गया, दो एक दो तीन चार अपान पच्चीस एक जीरो, एक एक जीरो कट गया। अब रूट निकालना निकालो, हम थोड़े निकालेंगे, कैसे निकालोगे इसको रूट, देखो इसको लिख सकते हो पाँच इंटू तीन, ठीक है। ऐसा करिएगा ये दो ये अलग कर दो सौ, और बीस को लिख दो पाँच इंटू चार चलेगा, और दो जीरो जो है इसको लिख दो सौ अपान पाँच इंटू पाँच, तो पाँच इंटू पाँच से पाँच पाँच दो कट गए, अरे कट ही गए, काम ही खत्म। तो दो ये बीस अंडर रूट थ्री निकलेगा, बीस into one point seven three two, तो जीरो दो दूनी चार, दो तीन छः, दो सौ चौदह, दो एक दो एक तीन, एक दो तीन, चौंतीस पॉइंट छः चार है क्या, चौंतीस पॉइंट हाँ छः आ रहा है, तो चौंतीस पॉइंट छः मीटर पर सेकेंड तक की वेलोसिटी ये बियर कर सकता है। इससे ज़्यादा वेलोसिटी करोगे टेंशन 200 न्यूटन से ज़्यादा हो जाएगा और डोरी टूट जाएगी, ठीक है।